हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हो? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपको बना, बता रही हूँ sarso ki saag ki bujiya, जिसमें हम डेढ़ चम्मच तेल डालेंगे। ये मेरा चम्मच है, इसके मतलब मैं अपने हिसाब से तेल, जितनी सब्ज़ी है आपकी उसके अकॉर्डिंग आप अपना तेल डाल सकते हैं। तो मैंने डेढ़ चम्मच के लगभग तेल डाला और इसको अभी थोड़ा सा गर्म होने दो, थोड़ा तेज़ गर्म, क्योंकि अगर कच्चे तेल में डालेंगे तो फिर वो थोड़ी कच्चेपन की वो आती है, इसलिए अच्छे से मैंने तेल गरम कर रखा है। जो लहसुन है छः से सात और क्या कहते हैं, चार से पाँच हरी मिर्चें हैं, दो लाल मिर्चें हैं, थोड़ी सी हींग है। हमारा तेल गरम हो गया है, अच्छे से हम उसको अच्छे से गरम करेंगे। अब हम लहसुन डाल देंगे। लहसुन को आधे मिनट तक ब्राउन चलाते रहेंगे जब तक वो ब्राउन ना हो जाए। जब अच्छे से लहसुन ब्राउन हो जाएगा तब हम उसमें हरी मिर्च और जो हमारी लाल मिर्च है वो हम एक साथ डाल देंगे। और एकदम जो डालने के बाद ना ऊपर से छींटे आते हैं, तो मैं थोड़ा पीछे हो गई थी, लेकिन उसका जो फ्लेवर आता है ना एकदम डाल के बहुत ही अच्छा आता है। फिर मैंने हींग डाली, हींग से हमारा जो सब्जी का है टेस्ट और बढ़ जाता है। उसके बाद मैंने सरसों का साग डाला और सबसे अच्छी बात, मैंने उबाल के नहीं बनाया है, मैं डायरेक्ट बनाया है। इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, आप बना के देखना, बहुत टेस्टी आता है। डायरेक्ट बनाइए आप, और पानी नहीं लगेगा, ये पानी अभी छोड़ेगा। जब पानी इसका जब सूख जाएगा ना तो उसको प्रेस कर करके दबाइए, वो बन जाएगी। और इसमें सरसों का साग तो बहुत ही इन दिनों बहुत ही अच्छा होता है सर्दियों के टाइम पे। जी, मैंने आधी चम्मच नमक डाला क्योंकि इसमें खुद ऑलरेडी हल्का नमक होता है। थोड़ी सी मिर्च डाली क्योंकि मैंने हरी मिर्च भी डाली है। उसको मैंने सिम पे करके रख दिया है। देखो आप फ्रेंड्स, देखो कितना अच्छा बना है। मैंने पानी वानी कुछ नहीं लगाया, ये अपने आप ही इतना अच्छा कलर छोड़ा है और अपने हल्का मतलब बहुत ही।